तो एक साल पहले की ये बात है जब हनी पाजी ने इंटरनेशनल विलेजर 2 एल्बम से एक बहुत बड़ा कोलाब अनाउंस किया था योयो हनी सिंग एक्स बोहिमिया वैसे तो एल्बम अभी पॉस्ट पॉन हो चुकी है लेकिन अब ऐसा लग रहे कि इस कोलाबरेशन में कोई दिक्कत आ सकती है क्योंकि कुछ महीनों पहले सुनाक्षी की वैडिंग में हनी पाजी ने बेलेंसिया का ब्रेंड को पेला था इसका रीजन मैं आल्रेडी बता चुका हूं लेकिन फिर भी बोहिमिया पाजी जबरदस्ती इसे बार बार प्रमोट करे जा रहे हैं मान लिया आप पता नहीं ये बोहिमिया ने जान बूच के किया है या फिर ऐसे शियर कर दिया लेकिन ये देखके बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा जब दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो चुक है तो ब्रेंड के पीछे लड़ना मेरी समझ से बिल्कुल भार है बाकी आपका इ बहुत ही सही बात बोली है आप लोग सुन लो आजकल यूटूब पर कॉंट्रवर्सी चल रही है देश दिस राइवल्री गोंग आपने देखिया तो अने सिंग बाश्या की आपकी हुई है आपकी हुई है सब अपिसी से एसी राइवल्री यार ये सब अच्छी मुझे ल सोचना चाहिए अगर आप आप वेस्ट के आटिस देखिये तो अभी वहां के जो हिप-आप आटिस्ट वो भी एक दुसरे को डिस करना बंग कर दी है बन हमारा यार डिसिंग अभी चल रहा है बहुत कम हो गया या सर चल अभी ड्रेक का और उसका था केंड्रिक लैमार का अभी तक चल रहे हैं लोग पंग है यार यह सब डिसिंग करते हो तो यार थोड़ा मतलब तकलीफ होती है इसके अलावा हनी पाजी जो हरी दुवार गए थे वहां से उन्होंने एक वीडियो शेयर करी है आप लोग देख लो सो अभी के लिए बस इतना ही यहां तक आए हो तो लाइक का बटन दबा के जाना मिलता हूं मैं आपको नेक्स वीडियो में तिल देन बबाए झाल झाल झाल